बिना चीनी, बिना चाशनी बनाए बेसन के दानेदार लड्डू बनाने का इससे आसान तरीका हो ही नहीं सकता। बिल्कुल आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ दोस्तों, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो बहुत ही सॉफ्ट लड्डू है दोस्तों, मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो एक बार मेरे तरीका से बना के ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा ये laddu ki recipe. तो फटाफट गैस पे रखते हैं कढ़ाई। Sandhya ji Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो इसमें डालेंगे हम एक कटोरी गेहूं का आटा। तो एक माप रखेंगे दोस्तों, और जिससे हमने गेहूं का आटा डाला है उसी कटोरी से एक कटोरी भर के बेसन डाल दिया है और आधा कटोरी सूजी डालेंगे। तो सूजी आप बारीक वाला या मोटा वाला कोई भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पे इसे बिना तेल घी के भूनेंगे जब तक इसका थोड़ा कलर चेंज नहीं हो जाता है। जब गुलाबी हो जाएगा तब इसमें हम आगे घी या तेल का इस्तेमाल करेंगे। तो कम से कम भूनने में छः से सात मिनट लगेगा इसे। और ये देखिए, आप देख सकते हैं थोड़ा कलर चेंज हो गया है इसका। अब इसमें डालेंगे हम घी। तो चार चम्मच करीब मैंने घी का इस्तेमाल इसमें किया है लड्डू बनाने के लिए। बेसन आटा कुल मिला के पाँच सौ ग्राम करीब है, तो इसमें चार चम्मच घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और मीठा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं दोस्तों। आप चाहें तो पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, देसी खांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और चलिए देखते हैं मैंने क्या इस्तेमाल किया है इसमें। और घी डाल के इसे हमें और छः से सात मिनट तक भून लेना है, यानी कि जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, बेसन का सूजी का एकदम सुनहरा कलर आ जाएगा लड्डू वाला, तब हम बंद करेंगे। सारा मेहनत ये बेसन को भुनने में ही लग जाता है। गैस के फ्लेम को लो करके ही भुनना है, याद रखें, नहीं तो बेसन जल जाएगा तो उसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। और ये देखिए दानेदार बेसन हो गया है। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया कलर आ गया है इसमें। तो अब इसे हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, तो निकाल देते हैं बड़े से बर्तन में और थोड़ा इसे हम फैला देंगे ताकि ठंडा हो जाए। तो इतना ठंडा करना है दोस्तों कि हाथ इसमें सह सके। मैं इसमें गुड़ का इस्तेमाल करने वाली हूँ। आप चाहें तो पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर देसी खांड भूरा जो भी आता है आप चाहें उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इलायची डाल दिया है और इसमें डालूँगी मैं गुड़। तो गुड़ को मैंने कद्दूकस करके पहले ही रखा है, ये देखिए इस तरीक़ा से। तो इसमें छोटी-छोटी जो गुठलियाँ होती है वो नहीं होती है कद्दूकस करने से। और इसको हाथों से मसलते हुए मिला लेंगे। जब ये हल्का गर्म रहेगा, मसलेंगे ना, तो ये गुड़ पिघलने लगेगा और इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी बन जाती है।
और इसे हम बहुत जल्दी जल्दी करेंगे तो बहुत आसानी से ये मसल जाता है। जितना अच्छा से मसलेंगे ना, गुड़ पिघलता जाएगा और इसमें बेसन में मिक्स होता जाएगा तो बहुत आसानी से इसकी लड्डू बन जाते हैं। अगर आपको सूखा सूखा लगता है तो थोड़ा सा घी गर्म करके डाल सकते हैं इसमें, लेकिन ऐसा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। हल्का सा गर्म रहेगा, उसमें गुड़ या चीनी पीस के डालेंगे तो वो ऑलरेडी पिघलने लगता है और लड्डू उसकी आसानी से बन जाती है। तो इसमें चाशनी वगैरह बनाने का कोई झंझट ही नहीं है। तो इस तरीक़ा से हम सभी लड्डू को बना लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट लड्डू बनती है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। एक बार बना के इस तरीक़ा से ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।